आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello, the question is A tuning fork of frequency N resonates with a closed organ pipe when the length of shorter air columns are A and B respectively then the speed of sound in air will be तो हमें निकालना क्या है V निकालना है, जो की speed है हमें frequency दे रखी है कितना N के बराबर दे रखी है अबर हमें एक और चीज़ दे रखा है कि shorter air column का length जो है organ pipe का A और B है अबर किसमें? closed organ pipe के closed organ pipe में जो सबसे shortest बनता है वो क्या बनता है lambda by 4 बनता है तो ये lambda by 4 जो है वो A के बराबर दे रखा है इन्होंने अबर एक और उसके बाद वाला जो respectively बोला है मतलब इसके बाद वाला जो shorter wavelength बनता है वो बताना है तो उसमें ऐसा होता है कि एक लूप यहाँ पुरा होता है ये 1 by 4 मतलब lambda by 2 plus lambda by 4 ये जो है वो B के बराबर इन्होंने दे रखा है तो lambda by 2 को A के जगा replace कर देते है sorry lambda by 4 को A के जगा replace कर देते है तो lambda by 2 plus lambda by 4 के जगा A आएगा तो यहाँ आजाएगा और ये B हो जाएगा तो lambda by lambda के value यहाँ पर क्या जाएगी 2 times B minus A अब देखो हम जानते हैं कि speed जो है जो कि हमें निकालना है वो होता frequency into lambda frequency के value N के बराबर दे रखी है और lambda के value हमने ये लिका लका लका रखी है 2 times B minus A तो यहाँ से कितना है 2 N into B minus A के बराबर हमारा speed आड़ा है therefore the speed of the sound in air will be 2 N 2 N B minus A option D will be correct Thank you Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलें से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज यह डाउनलोड करे डाउटने टाप यह WhatsApp कीजे अपने डाउट 8444 सो पर